आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ Hello everyone यहाँ पर एक problem दिया हो है उसका हम solve करेंगे यहाँ पर बोला गया है कि find x square minus x minus 2 whole by 2x square plus x minus 3 find it in its lowest term मतलब इसको simplify करना है और इसको simplify करके इसका numerator and denominator को इस दियो है option से check करना है यहाँ पर 4 options है जो ठीक होगा और उसको correct option से check decide करेंगे तो इसको करने के लिए पहले हमें numerator and denominator दोनों को simplify और factorization करना है पहले factorize करेंगे दोनों को फिर उसका simplification लेगे तो पहले numerator को लेते हैं numerator में है x square minus x minus 2 अब हम देखते हैं कि पहले जो right side leftmost and rightmost side में जो दो term है x square minus 2 उसका multiplication हम यहाँ पर मिल रहा है minus 2 x square तो हम यहाँ पर minus x को ऐसे break करेंगे कि multiplication ही minus 2 x कराएगा तो इसको हम लिखेंगे ऐसे x square minus 2 x plus x यहाँ पर minus 2 x और plus x का answer हमें minus x ही देगा और minus 2 अब हम इसको middle term कर सकते हम इसको ऐसे break किये अब इसको middle term करेंगे तो यह पहले जो 2 है मैं यहाँ पर mark कर देता हूँ यह पहले जो 2 है उससे हम common लेंगे x यहाँ पर मिल देगा x minus 2 इससे सिफ 1 common लेंगे तो आएगा x minus 2 अब इन दोनों से x minus 2 को common लेंगे तो पूरे term से आएगा x यहाँ से x आया और यहाँ से plus 1 आएगा x plus 1 तो यहाँ वाना हो गया numerator का factorization अब हम लेंगे denominator को तो denominator में हमें मिला 2x square plus x minus 3 इसको भी सेम तरीके से divide करेंगे minus 3 और 2 इसको minus 6 मिल रहा है तो इसको भी break करेंगे plus 3x और minus 2x तो 2x square plus 3x minus 2x minus 3 अब पहले दोनों से हम यहाँ पहले दोनों से हम common लेते हैं तो हमें मिलता है x common लिया तो 2x plus 3 और दूसरे में से minus 1 common लेते हैं तो हमें मिलता है 2x plus 3 तो फूरे टर्म से हमको 2x plus 3 common मिल जाएगा तो हमें मिलेगा अब x minus 1 यहाँ से x यहाँ से minus 1 अब हम दोनों का division लेते हैं और उसको simplification भी करेंगे तो मैं फिर से एक पर लिखे लेता हूँ x square minus x minus 2 x square minus x minus 2 whole y यहाँ पर 2x square plus x minus 3 हमें उपर मिला था numerator के लिए हमें मिला था यहाँ पर x minus 2 x plus 1 multiplication लो और denominator में हमें मिला था 2x plus 3 multiplication by multiplied by x minus 1 तो में नीचे लिखे लेते हैं हम दोनों का x minus 2 multiplied by x plus 1 और नीचे हमें मिलेगा 2x plus 3 multiplied by x minus 1 अब हम देख सकते हैं यहाँ पर कुछ cross नहीं होगा यहाँ पर x plus 1 है यहाँ पर x minus 1 है इसको cross नहीं कर सकते हैं x minus 2 भी किसी से cross नहीं होगा तो इसको simplify और नहीं कर सकते हैं यह हमारा simplest form है अगर यहाँ पर x minus 1 होता तो हमको इसको omit कर देते हैं अगर होता तो हमें मिलता यहाँ पर हम ब्रेकेट में लिखते हैं तो हमें मिलता x minus 2 और 2x plus 3 क्योंकि यहाँ पर नहीं मिल रहा है तो हम इसको प्रेशन x square minus x minus 2 by 2x square plus x minus 3 तो हमारा correct option option 2 है Thank you